मुस्कार मैं नामे जैन्ती जहाओ और आप देख रहे हैं नेक्स्टनाइन न्यूस पॉलिटिकल बाइट दोस्तों मेनपुरी सीट पर अखिलेश यादव ने तो उमीदवार का एलान कर दिया नामांकर भी भरा जा चुका है डब्वा यादव कर चुके हैं नामांकर लेकिन बीजेपी की तरफ से कौन उमीदवार होगा इस बात पर चर्चाज हो रही थी और लगातार सवाल खड़े हो रहे थी कि किसको यहाँ पर उमीदवार के तोर पर चुने लेकिन बीजेपी ने एक बड़ा खेल खेला है देखे बीजेपी ने अपन्ना यादव को साइड ला भार खोशिक कर दिया है यहां दोस्तों रगुराज सिंग शाक्या जिनको लेकर कहा जाता है जाने मने नेता है बड़ा बीसी चेहरा है और मैंपुरी सीट की बात करेंगे तो मैंपुरी सीट पर तीन से सवातीन लाख मतिदाता ओवी सी बोटर्स है ऐसे में उनको साजने की कोशिश कही ना कहीं यहां पर की गई है जिसको लेकर कहा जा रहा है कि बीजेपी ने बड़ी रन्नीती अपनाई है अब देखें डिमपल यादफ को तो बीजेपी ने यहां से माप कीजिए का डि किमपल यादफ को तो अखेले यादफ ने उमीदार बना दिया लेकिन बीजेपी अपणना यादफ पर दाव round खेल सकती है और अपणना यादफ के इत खेमे पर सकती है इसके पुरी-पुरी सभाव ना जताई जा रही थी पर अब कहीं ना कहीं ये अपढ़ना यादव के लिए बड़ा जटका माना जा रहा है क्योंकि अपढ़ना यादव जोकि मैंपुरी सीट से उतरने का सपना देख रही थी ऐसा लग रहा था कि उनको उतारा जाएगा और कहीं ना कहीं खुश भी नजर आ रहे थी अब उनका पत्ता साफ तोर पर कट कर दिया यहां क्योंकि देखे पहले यह चर्चा हुई कि अपढ़ना यादव को बीजेपी उतारेगी कहीं ना कहीं नाम पर मन्थर भी हुआ लेकिन फिर अपढ़ना यादव ने यह कहकर कन्नी काटली कि शायद वो इसमें दिल कि अपढ़ना यादव इसका यहां से बदला लेंगी बीजेपी से या फिर बीजेपी के साथ खड़ी रहेंगी दोस्तों यह देखने वाली बात इस खबर पर आपके राय क्या है कमेंट करके जरूर पताईएगा वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को हमस्ता